हेलो फ्रेंड्स माइ बिजनेस गुरू चैनल को सब्सक्राइब करें यह एक तम मुफ्थ है और साथ में की वे बेला इकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें लेटेस्ट इंफॉर्मेशन सबसे पहले माशकार दोस्तो मैं हूँ आपका MSME Consultant और आप देखें हैं अपना चैनल माई बिजनेस गुरू दोस्तो आज कि इस वीडियो में हम समझेंगे कि किस प्रकार से आप लोग जैसे की अमेजों ने फ्लिपकार से प्रटेक्ट महाते हैं उसी तरकार से सरकार के अधीन जितने भी बिभाग और कार्डेल हैं उनके लिए आने वाले समय में एक अनवारता कर दी जा रही है कि उनको अपने ऑफिस की जरूरत की जितनी भी बस्तू में सर्वेसेज हैं उनको जैम पोर्टल से ही महानी होगी जैम पोर्टल सरकार का पोर्टल है जिसकी फुल फॉर्म है गवर् जैंडर के परिकरिया से मगाए या आप को कॉल करके मगा सकते हैं तो आप जबही देने के हगदार होंगे जब आप जैम पर रेश्टर होंगे और जैम की सबसुदी खास बात यह कि सरकार में दे रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि आपको पैसा लेट आएगा या डूप जाएग और उसको आधारकार को हरी जगे पर अनवारे करना शुरू कर दिया तो यह जान लेजी कुसी परकार से अगर आप सरकारी कार अलम कुछ भी अपना समान देना चाहते हैं तो आज ही फ्री रेजिटेशन अपने आपको जैम पर करें और इस वीडियों में समझें किस परकार से आप अपने आपको जैम पर इश्टर कर तकते हैं अज इंडिया में करोडों पब्लिक सर्विंस लाखो दफतर और इन दफतरों की हजारों जरूरतें पेन और पेपर से लेकर ट्रांस्पोर्टेशन तक की जरूरतें पर जरूरत को पूरा करने का सिस्टम क्या वही सालों पुरानी प्रोक्योर्मेंट की प्रोसेस और वही कागजी कारेवाही क्योंना प्रोक्योर्मेंट के इस आउटडेटिट प्रोसेस को ही बदल दिया जाए क्यों ना restricted marketplace बने open to all? क्यों ना procurement को technology की मदच से बनाया जाए speedy and transparent जिससे सरकार को मिले right product, right price पर, right time पर, right source से, right quality में भी और right quantity में भी? इन सवालों के जवाब सर्फ चार महीने में, Department of Commerce ने Ministry of Electronics and IT की तक्नीकी सहयता के साथ तयार किया भारत का पहला e-marketplace, जिसका 9 अगस्त 2016 को हुआ शुभारंब, जैम, Government e-marketplace इसमें अगर right hand पर आप देखते हैं, तो login अगर आप पहले से register हैं, otherwise आप log up का फ्लोग करेंगे, इसमें wire और seller, क्योंकि आप है seller, क्योंकि आप बस्तू के निर्माता हैं, तो आप seller का chain करेंगे, और seller में जाके अपना registration करेंगे, ये registration पर क्लिए बहुत ही सरह है, जिस परक कर सकते हैं, देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आधार नमबर मांगा हुआ है, और दूसरा आप से मांगा हुआ है, mobile नमबर चुकि आधार कार से connect हूँ, मालीजे मैं इसमें, अपना सबसे पहले आधार नमबर ये डाल देता हूँ, उसके बाद जो दूसरा बाला ब्लॉक है, इस ब्लॉक के अंदर मैं अपना mobile नमबर डाल देता हूँ, mobile नमबर और आधार कार डालने के बाद आप देखेंगे कि नीची verify आधार नमबर का एक option दिया हुआ है, यहाँ जाके मैं अपने आधार कार को verify करूँगा, सबसे पहले आप ध्यान से अपने आपको आधार कार को आधार कार को verify करेंगे, verify करने के बाद आपको एक OTP जो कि आपने mobile नमबर डाला तो उस पर जाएगा, उस OTP को डालना होगा आपके लिए, और उस OTP को डालने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का एक interface खूल के आएगा जो कि यह बता रहा है कि आपका आध verify कर लिया गया है, यह details आती है, कुछ details में आप सबसे पहले, अपने आपको verify करना है, mail ID के थुरू, क्योंकि phone से तो आप करी चुके हैं, अब उसमें आप mail ID डालेंगे, mail ID में दूसरा जो verification के दूसरा चरणर जिसमें mail ID को शामिल किया गया है, क्योंकि हम mobile से तो अपने ID डाल कर अपने आपको confirm करेंगे, जैसे आप इसमें mail ID डालने को आप देखेंगे, आपको एक OTP प्राप्त होगा, वो OTP हमें इसमें इंटर करना होगा, इंटर करने को आप हम उसे verify करेंगे, जहां रखेंगे दोस्तों, यह mail ID आपके लिए काफी काम की होगी, क्योंकि OTP को आप इसमें डालिए, और OTP को डालने के बाद इसको verify कर लिजे, मान लिजे मुझे प्राप्त OTP यह है, जिसको मैं इसमें insert कर रहा हूँ, उसके बाद मैं से verify करूँगा, जैसे ही मेरा mail ID verify होता है, उसके बाद मुझे ये user name और password चुनने का option दे देता है, यहां पर मैं मैं अपना कोई भी user ID चुन लेता हूँ, जो कि मेरी firm से संबन्दित हो, उसके बाद मैं अपनी अनुसार इसमें को भी password insert कर देता हूँ, और उसी password को मैं डाल कर आगे कभी भी jam portal में कोई भी changes करना चाहूँ, तो मैं कर पाऊँगा, मैं इसमें password डाल देता हूँ, password डालने क review करने के बाद आप नीचे के एक option देखेंगे, उस option में दे रखा है create account, तो आप termins condition पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, और उसके बाद आप नीचे जो create account का option है, इससे पहले आपको कुछ conditions हैं, उनको accept करके डालना पड़ेगा, कि हाँ आप उनको accept करते हैं, जो termins conditions PDF format में दी होंगे आपके लिए, जैसे आप इसको accept करते हैं, तो create account कर पाते हैं, create account करने के बाद आप देखेंगे कि आपको पुने ये home page पर पहुंचा देता है, क्योंकि आपका account बन चुका है, अब समय है कि दुबारा से जो आपने इसमें login करना है, जो आपने user ID चुने थ हैं और password डालते हैं, जो कि हमने password चुना है, उसके बाद complex box में कुछ संक्या दी हुई है, इसको ध्यान से लेकर इसको भी हम डाल देते हैं, उसको डालने के बाद हम देखेंगे कि इसको submit करते हैं, submit करने के बाद एक portal आपके सामने खुल कि आ जाता है, इस portal के खुलने के ब इन one by one सभी options को open करते जाते हैं, और open करने के बाद आप अपनी पूर details को इसमें डालते जाते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे register आप जो हुए है, as a OEM हुए है, OEM का मतलब होता original equipment factors, अगर आप किसी प्रकार के original equipment manufacturers हैं, तो आप OEM का select करते हैं, select करने के बाद, left hand पर जित् इसको भरना शुरू करते हैं,